Sean Abbott ने भारतीय गेंदबाजों की बखियां उधेड़कर एक रिकॉर्ड बना दिया है। अब वो Shane Warne, Brett Lee, जी हां, इन जैसे दिग्गज ऑस्ट्रेलियंस के खास एक क्लब में शामिल हो गए हैं। Sean Abbott ने इंडिया के अगेंस्ट दूसरे ओडीआई में एक ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर पचासा बनाया था। ऑस्ट्रेलिया के ये तेज गेंदबाज दूसरे वनडे में छा गए थे, टीम जरूर हार गई थी। उन्होंने Shane Warne और Brett Lee के खास क्लब में एंट्री कर ली है इस पचासे के साथ। ऑस्ट्रेलियाई टीम दूसरे मैच में इंडिया के सामने उतरी, जी हां, और बुरी तरह से बुरी तरह से पस्त हो गई। भारत ने बारिश की वजह से निन्यानवे रन से एक बड़ी जीत हासिल की। बारिश की वजह से ऑस्ट्रेलियाई पारी के दौरान एक घंटे से ज्यादा वक्त तक खेल रुक दिया रोक दिया गया था, जिसकी वजह से डकवर्थ लुइस आ गया गेम के अंदर और कंगारुओं को 33 ओवर में 317 रन बनाने का एक रिवाइज्ड टारगेट दिया गया। इसके बाद इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को महज 217 रनों पर ढेर कर दिया और निन्यानवे रन के एक बड़े अंतर से जीत हासिल की। हालांकि इस हार में ऑस्ट्रेलिया को एक जीत जरूर मिल गई है। तेज गेंदबाज Sean Abbott ने एक शानदार अर्धशतकीय पारी खेली और भारतीय गेंदबाजों की जमकर बखिया उधेड़ी। आठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे Sean Abbott ने 36 गेंदों में चार चौकों और पांच लंबे लंबे छक्कों की मदद से चौवन रन बनाए। एबट ने सिर्फ उनतीस गेंदों में 50 अपनी कंप्लीट कर ली और ये उनके वनडे करियर का पहला अर्धशतक था, पहला पचासा था। एबट ने वो हालातों में 50 बनाई जब बाकी ऑस्ट्रेलियन बड़े-बड़े दिग्गज Steve Smith जैसे मार्नस लाबुशेन, ये लोग पिच पर टिक नहीं पाए थे। एबट ने मुश्किल हालातों में जॉश हेजलवुड के साथ मिलकर नौवें विकेट के लिए 77 रन की पार्टनरशिप की। हेजलवुड ने भी 16 गेंदों में 23 रन बनाए। हालांकि बात Sean Abbott की होगी क्योंकि Sean Abbott आखिरी प्लेयर के रूप में पवेलियन लौटे। उन्हें रविंद्र जाडेजा ने बोल्ड कर दिया और इस तरह से पारी को खत्म कर टीम इंडिया ने बड़ी जीत दर्ज की। एबट ने शानदार बल्लेबाजी के दम पर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व दिग्गज Shane Warne और Brett Lee के खास क्लब में एंट्री कर ली है। दरअसल Sean Abbott और हेजलवुड ने वनडे में ऑस्ट्रेलिया की ओर से नौवें विकेट के लिए जॉइंट यानी कि जॉइंट पार्टनरशिप तीसरी सबसे बड़ी पार्टनरशिप लगाई है। उनसे पहले Shane Warne और माइकल बेवन ने साल उन्नीस सौ निन्यानवे में वेस्टइंडीज के अगेंस्ट 77 रन जोड़े थे नौवें विकेट के लिए। इस लिस्ट में सबसे ऊपर जेम्स फॉकनर और क्लिंट मैके आते हैं, जिन्होंने 2013 में भारत के खिलाफ 115 रन जोड़े थे। शॉन मार्श और डग बॉलिंजर ने ये जोड़ी दूसरे नंबर पर रही। दोनों ने 2011 में इंग्लैंड के खिलाफ 88 रन की पार्टनरशिप की थी। और सिर्फ इतना ही नहीं, Sean Abbott ने एक और रिकॉर्ड बनाया है। आपको बताता हूं, पहले एक बार लिस्ट बेसिक बता देता हूं। जेम्स फॉकनर और क्लिंट मैके ने इंडिया के अगेंस्ट बेंगलुरु में 115 रन की पार्टनरशिप की थी साल 2013 में। शॉन मार्श और डग बॉलिंजर इंग्लैंड के खिलाफ आए थे। Michael Bevan, Shane Warne West Indies के खिलाफ पोर्ट ऑफ पोर्ट ऑफ स्पेन में आए थे। इसके अलावा Sean Abbott और जॉश हेजलवुड ने 77 रन की पार्टनरशिप करी भारत में इंदौर के मैदान में।
अब दूसरे रिकॉर्ड पे आते हैं। नंबर आठ या उससे नीचे बैटिंग पर आकर एक पारी में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाली खिलाड़ियों की लिस्ट में Sean Abbott तीसरे नंबर पर आ गए हैं, जॉइंट है। उनसे पहले Brett Lee और जेम्स फॉकनर ने पांच छक्के लगाए हैं। ली ने 2012 में वेस्टइंडीज के खिलाफ, जबकि फॉकनर ने 2014 में इंग्लैंड के खिलाफ ऐसा कारनामा किया था। इस फहरिस्त में जेम्स फॉकनर टॉप पर है। उन्होंने 2013 में भारत के सामने छह छक्के जड़े थे। जी हाँ, वही पारी जब उन्होंने सबसे बड़ा रिकॉर्ड बनाया था। आ, नंबर आठ या उससे नीचे ऑस्ट्रेलिया के लिए एक पारी में सबसे ज्यादा छक्कों में अगर हम बात करें तो जेम्स फॉकनर छह, उसके बाद आ जाता है Brett Lee, उनके खिलाफ उनके नाम पांच छक्के हैं, फिर जेम्स फॉकनर पांच छक्के के साथ एक बार फिर से, और अब Sean Abbott पांच छक्के लेकर वो इस लिस्ट में ज्वाइंट थर्ड पे आ गए हैं। अब आप समझ सकते हैं कि Sean Abbott के रूप में ऑस्ट्रेलिया एक जीत ढूंढ लाई है, यानी कि उसे हार जरूर मिली है लेकिन एक पॉजिटिव आपको मिल गया है वर्ल्ड कप से पहले। लेकिन वही कहते हैं ना, जब आपको ज्यादा पॉजिटिव मिल रहे होते हैं तो आपका कप्तान और कोच दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब भला प्लेइंग इलेवन को चुने कैसे। आपको Sean Abbott की पारी कैसे लगी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।